Pyaaj ka Sasural. बारामती गांव में कुंती जी अपने पति धर्म, बेटे राकेश और बहू मीना के साथ रहती थी। कुंती वैसे तो बहुत ही अच्छी महिला थी। सुबह जल्दी उठकर सूर्यदेव को जल चढ़ाना, पूजा पाठ करके खाना बनाना और घर परिवार को ही अपना सब मानना। धर्म जी को भी अपनी पत्नी से खास लगाव था। आखिर वही तो उनका एकमात्र सहारा थी उनके मुश्किल दौर में। पर वही बात, कोई भी सर्वगुण संपन्न तो होता नहीं। तो बस हमारी कुंती जी को भी एक आदत थी जिससे घर वाले परेशान थे। और वो क्या, चलिए जानते हैं।
प्याज में तेरी प्याज मिली तो मुझे सांस आई। ओए होए होए होए, क्या प्याज का तड़का लगा है, मजा आ गया। भाग्यवान, आज खाना मिलेगा या नहीं?
अरे ला रही हूँ बाबा, दो मिनट का भी सब्र नहीं है। इतने में कुंती जी वहां आती है। टेबल पर धर्म और राकेश बैठे थे और सब्जी को देखकर मुंह बनाकर बैठ गए।
कुंती जी, क्या है ये? संडे स्पेशल में आपने बोला था कि शाही पनीर प्याज मसाला बनाएंगी, पर इसमें पनीर कहाँ है?
हाँ मम्मी, और आपने कहा था कि आप पकोड़े बनाएंगी, पर ये तो सिर्फ प्याज के ही पकोड़े हैं।
ओहो, क्या है, हैं? इस घर में खाने की तो कोई कदर ही नहीं है। आप लोगों के लिए जितना बनाओ जितना करो कम ही है। भगवान जाने आप लोगों को किस चीज से सुख मिलता है। मेरे तो भाग्य ही फूट गए। मैं अपने मन का कुछ कर ही नहीं सकती इस घर में। भगवान, तूने मेरे साथ ही ऐसा क्यों किया? कितने उत्साह से खाना बनाया था मैंने।
अरे अरे, शांत हो जाओ धर्मपत्नी जी, शांत शांत शांत। आपसे इतना क्या कह दिया मैंने? हाँ, आप तो रेलगाड़ी की तरह बस चल निकली। अच्छा बताइए, क्या बनाया है? वाह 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 वाह, प्याज की सब्जी, प्याज के पकौड़े और ये <laughs> वाह वाह वाह, प्याज के पराठे। ओए होए होए, दिल खुश हो गया कुंती जी।
पर पापा, चुप कर जा बेटा, वरना तेरी माँ यहाँ पर रो रो के बाढ़ ले आएगी। अभी खा ले बेटा, शाम को हम दोनों बाप बेटा बाहर खा लेंगे। क्या यार, किस्मत ही फूटी है, जब देखो यही सब खाने को मिलता है।
किसी तरह दोनों धर्म और राकेश अपना खाना खाते हैं, आई I mean mean, निगलते हैं। जिसके बाद राकेश अपने पिता से कहता है,
पापा अब मुझसे ना ये प्याज वाला खाना नहीं खाया जाएगा। मम्मी की तो ये आदत जाती ही नहीं है, रोटी में प्याज, सब्जी में प्याज, प्याज वाला सूप, यहाँ तक कि उस दिन मम्मी कह रही थी कि वो प्याज की खीर बनाएंगी। <laughs> पापा मैं कह रहा हूँ ऐसा चलता रहा तो मैं तो घर छोड़कर चला जाऊंगा, फिर खाते रहना आप लोग अपना प्याज वाला खाना।
अरे बेटा शांत हो जा, इतना गुस्सा मत कर।
तूने देखा है ना, जैसे ही तेरी माँ को कुछ कह दो वो किसी रेल की तरह बस बोलती जाती है, बोलती जाती है और फिर खुद ही रोने लग जाती है। ऐसे में मैं कैसे उसे दुखी करूं?
ठीक है पापा, आप अपनी राजकुमारी का ध्यान रखिए, अब मैं करूंगा कुछ।
क्या?
देखते जाइए, कल सुबह पापा, बस कल सुबह का इंतजार करिए।
और ये कहकर राकेश वहां से चला जाता है। अगली सुबह सब चाय पी रहे होते हैं, तभी राकेश के पापा कहते हैं,
कुंती जी राकेश कहीं दिख नहीं रहा, कोई आइडिया कहाँ गया वो?
क्या पता, शायद कल नाराज हो गया था तो प्याज लेने गया हो।
अरे कुंती जी वो तो पहले ही ले आया था मैं पच्चीस किलो पिछले हफ्ते।
बस सिर्फ पच्चीस किलो? अरे मैंने कितनी बार कहा है कि थोड़े और ले आया करो आप, फिर भी इतनी कंजूसी।
अच्छा हमारी प्यारी प्याज देवी, आप कहे तो आपके लिए पच्चीस क्या पचास किलो ले आएंगे बस।
और ऐसा कहकर दोनों हंसने लग जाते हैं। जहां वो दोनों अपने में बिजी थे, पीछे से राकेश आ जाता है और उनको देखता है।
<coughs> मॉम डैड <coughs> हाँ, अरे राकेश कहाँ था तू?
हाँ बेटा कहाँ था, हम दोनों कितने टेंशन में थे।
वो तो दिख ही रहा है कितने टेंशन में थे आप लोग। खैर मैं ये बताने आया था कि मैं एक लड़की से प्यार करता हूँ, मीना नाम है उसका।
हैं?
और तूने शादी कर ली उससे?
अरे नहीं डैड, मैं उससे शादी करना चाहता हूँ।
तो ठीक है, उसके घर वालों को बुला यहाँ, हम भी बात करें और देखें कैसे हैं ये लोग। और अगले ही दिन राकेश और उसका परिवार मीना को देखने जाता है। वहां कुंती जी, तो तुम मिली कहाँ थी राकेश को? अम, कॉलेज में। कॉलेज में? पर राकेश तो कॉलेज दो साल पहले ही खत्म कर चुका है। जी हाँ, वो मेरे सीनियर थे। उन्होंने मेरी थोड़ी टांग खींची थी कॉलेज के पहले दिन और मस्ती मजाक में बस। हे राम, तुम कॉलेज में पढ़ने जाती थी या ये सब करने?
माँ, कॉलेज में तो मैं भी था ना, और प्रपोज तो मैंने ही किया, तो भला उसमें इसका क्या फॉल्ट?
हाँ हाँ बेटा, अभी से बहू की तरफदारी कर ले तू, है?
अच्छा मॉम, आप मीना के हाथ का खाना तो खाइए।
कुंती टेबल पर सजे खाने को देखती है और मुंह बनाते हुए कहती है, इसमें से तो मैं कुछ भी नहीं खाती।
अरे डार्लिंग खा भी लो, इनको नहीं पता तुम्हारी चॉइस के बारे में।
तभी मीना उठ खड़ी होती है और कहीं चली जाती है। राकेश अपनी माँ को घूरने लगता है, जैसे कह रहा हो कि आप खुश, जरा एक टाइम का खाना बिना प्याज के खा लेती तो। पर तभी मीना वापस आती है। आंटी जी, आपके लिए खास प्याज के पकौड़े, I hope आपको अच्छे लगे। ये देखकर कुंती जी तो पकौड़ों पर टूट पड़ी और ऐसी कि किसी और को एक निवाला भी नसीब नहीं हुआ पकौड़ों का। उसके बाद चलो जी, मेरी तरफ से तो ये रिश्ता पक्का समझिए। ये लो बेटी। कुंती अपने पर्स से कुछ निकालकर मीना के हाथों में रखती है। ये लो एक सौ एक रुपए और ये।
ये गीला गीला सा क्या है हाथ में? छी! आंटी जी, ये क्या किया? इतना कहकर मीना अपने हाथ से दोनों चीजें फेंक देती है।
मम्मी आपने क्या रख दिया उसके हाथ पे?
जब राकेश पास जाता है तो देखता है उसकी माँ ने मीना के हाथ पर एक गीला सा प्याज रखा था, जिसे मीना को अलकट सी महसूस हुई। ओ गॉड राकेश, ये क्या बात होती है?
सॉरी मीना। माँ!
अरे ज्यादा माँ माँ मत कर, ये परंपरा है बेटी। इस प्याज को अपने सूटकेस में रखना और हमारे घर लेकर आना।
व्हाट? ये कैसी रस्म है?
हाँ है तो। और शादी वाले दिन हाथ में प्याज लेकर चलना स्टेज तक, ठीक है?
हाँ, प्याज लेकर चलूं तो वरमाला भी प्याज की?
अरे चुप हो जाओ ना मीना यार, माँ को क्यों ऐसा आइडिया दिया तुमने? <laughs>
अरे वाह वाह वाह, जीती रहे मेरी बहू, तू तो मेरी फेवरेट है। ऐसा आइडिया तो मेरे दिमाग में भी नहीं आया। क्या बात, क्या बात, क्या बात। बहन जी, वरमाला तो प्याज की ही होगी, छोटे छोटे पिंक पिंक प्याज।
मीना की माँ थोड़ी अनकंफर्टेबल होते हुए कहती है,
अच्छा जी, और कुछ लेना देना?
हाँ बहन जी, हम दहेज तो लेंगे ही।
कुंती जी, ये आप क्या कह रही हैं?
दहेज में हम आपसे पूरे पचास किलो प्याज लेंगे।
क्या?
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 अरे बस इतना सा ही तो चाहिए।
बहन जी, आजकल प्याज के दाम आसमान छू रहे हैं, इससे अच्छा तो हम आपको फ्रिज और वॉशिंग मशीन दे देते।
अरे नहीं बहन जी, उसकी कोई ज़रूरत नहीं है। और अगर फिर भी देने हो तो उनमें भी प्याज भरकर दे दीजिएगा।
और कुछ इस तरह हो जाती है राकेश की शादी। शादी के बाद मीना राकेश से कहती है,
राकेश, ये तो तुम्हारी मम्मी को अलग ही ऑब्सेशन है प्याज से, हद हो गई यार। I know baby, पर तुमने देखा ना, वो किसी की कोई बात नहीं सुनती है।
चलो मैं एक कोशिश करके देखती हूँ। उसी शाम डिनर में खाना लग गया है, सब आ जाइए। सब टेबल पर बैठ जाते हैं। इतने में कुंती कहती है,
बहू, ये क्या मजाक है? मैंने कहा था मुझे प्याज खाने हैं।
अरे मम्मी जी, मैंने आज वड़ा पाव बनाया है, उसमें प्याज है तो सही।
इतने से में मेरा क्या होगा? मुझे प्याज की सब्जी खानी है।
और इतने दिनों से आई मीना की सब्र का बांध टूट जाता है। इतनी देर से प्याज से जुड़ी हर चीज बनाने के बाद वो आज बोल ही पड़ती है,
अच्छा, और उसके बाद जो आप इतना गैस छोड़ती है वो? अरे माँ जी, इतनी गैस, वो भी इतनी जहरीली कि गली में रात को घूमने वाले कुत्ते भी डर के दूसरी गली में चले जाते हैं और वहां हाथ जोड़कर भगवान से विनती करते हैं कि प्लीज हम नहीं भौंकेंगे, बस ये बदबू हटा दो। आपके बालों से लेकर हाथों तक सब में सिर्फ प्याज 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 की स्मेल। भला ऐसा क्या प्याज प्रेम है? भला कौन ही प्याज का जूस पीता है? चाय पत्ती में प्याज के छिलके? हे भगवान, मैं तो थक गई हूँ आपके प्याज प्रेम से, मुझसे नहीं होता अब ये। आप एक बात तो बताइए, आपको प्याज से इतनी ऑब्सेशन क्यों है? भला ऐसा क्या है प्याज में जो आप इतने दीवाने हो प्याज के?
कुंती जी मानो स्तब्ध रह जाती हैं। कुछ देर तो वो कुछ नहीं बोलती, फिर अचानक से उनकी आंखों से आंसू बहने लगते हैं।
आज तक सब मुझसे पूछते आए हैं इसका राज, पर मैंने कभी किसी को नहीं बताया इसके बारे में, धर्म जी को भी नहीं। पर आज मैं अपनी कहानी सुनाती हूँ। जब मैं छोटी थी तो मैं दिन गांव में रहा करती थी। वहां हम लोगों के पास लोग नीच काम करवाने आते थे और हमें छूते भी नहीं थे। खाने के नाम पर भी हमारे पास कुछ नहीं था सिवाय रूखे चावल के। पर एक दिन हमारे गांव में अचानक से एक प्यारे से प्याज की खेती हुई। हम सब गांव वालों ने वो प्याज के पेड़ से प्याज लेकर एक एक छोटा दाना खाया और तब से हम सबके दिन फिर गए। प्याज की खेती, प्याज से अलग अलग खाना बनाकर हम सबकी जिंदगियां संवर गई। और बस इसी कारण से मैं हमेशा प्याज खाती हूँ, जिससे मैं अपने गांव से, अपने लोगों से, अपने बचपन से जुड़ी हुई हूँ।
ये सुनकर सभी की आंखें नम हो गई। मीना ने हाथ जोड़कर अपनी सास से माफी मांगी और कहा, चलो गाइस, मैं कुछ हल्का बनाती हूँ। कौन खाएगा मैगी?
मैं मैं।
हाँ, पर मुझे प्याज के तड़के वाली ही चाहिए। हाँ।